नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है YouTube channel educational iceage में। इसमें हमारे चैनल पे आपको पहली क्लास से दसवीं क्लास तक के सारे बेसिक पॉइंट टू पॉइंट मिलते जा रहे हैं और आगे भी मिलते रहेंगे। साथ ही कुछ दिनों बाद अब इसमें आपके लिए ट्वेल्थ की और बीएससी की श्रृंखला भी शुरू करेंगे हम। हमारे कुछ साथी टीम मेंबर्स इसके लिए भी तैयारी कर रहे हैं, तो आपको बिल्कुल ही बेसिक से सारी चीज़ें मिलेंगी। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको ये सारी चीज़ें समय-समय पर मिलती रहें और किसी भी कंपटीशन के लिए आधार यही होती हैं। तो इसमें और प्रयास करूंगा, मेरे कुछ साथी हैं जिनसे आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो मैं ला सकूं। तो आइए शुरू करते हैं। आज हम, हम इसमें पढ़ रहे हैं कक्षा दस का यूनिट नंबर सात, Atomic Theory. Atomic Theory की जब हम बात करते हैं तो उसके बारे में हमने पिछले वीडियो में कुछ बेसिक्स बातें आपको बता दी थी। अब हम देखते हैं, सबसे पहले इसमें आता है Atomic Theory of Dalton, यानी डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। डाल्टन ने जो परमाणु सिद्धांत दिया था उससे पहले थोड़ा सा हम इनके बारे में जानते हैं कि डाल्टन जो थे एक स्कूल टीचर थे, मेरी तरह ही, लेकिन नया विचार उनके लिए पहले आ गया तो वो फेमस हुए। तो अट्ठारह सौ आठ में डाल्टन ने अट्ठारह सौ आठ ईस्वी में जॉन डाल्टन, इनका पूरा नाम क्या था? जॉन डाल्टन। तो जॉन डाल्टन ने परमाणु की व्याख्या करने के लिए सिद्धांत दिया था और इसमें उन्होंने बताया था कि रासायनिक संयोजन, कौन-कौन से बिंदु थे? रासायनिक संयोजन, और दूसरा था द्रव्यमान संरक्षण, यानी ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु लिए थे जिससे कि ये बिल्कुल ही सटीक एक अवधारणा दे सके। और इसमें तीसरा बिंदु लिया था निश्चित अनुपात। अब इस आधार पे जॉन डाल्टन ने अठारह सौ तीन में अपनी थ्योरी दी थी, Atomic Theory of Dalton, जो जिसके अनुसार ये उसके आधार थे और इन्होंने फिर उसको समझाने का प्रयास किया था। अब इसमें उन्होंने बताया था कि जॉन डाल्टन ने कि मुख्य रूप, मुख्य बिंदु इसके क्या क्या थे कि पहला तो प्रत्येक पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना होता है जिन्हें परमाणु या एटम्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एटम्स या परमाणु कहते हैं। सबसे पहले तो उन्होंने जो दिया था यानी कि छोटे-छोटे कणों, छोटे छोटे कणों से मिलकर के बना होता है, जिसे उन्होंने नाम दिया था एटम्स। यानी इनसे ये पदार्थ, एटम से पदार्थ या मैटर जो भी है अपना बना होता है। अब ये इनके, इसके एटॉमिक थ्योरी के कुछ मेन पॉइंट हैं। और दूसरा फिर इसका बिंदु था अविभाज्य कण होते हैं। ये एटम्स क्या हैं, बिल्कुल ही अविभाज्य कण होते हैं, यानी कि ये एटम्स अविभाज्य होते हैं, इनको और आगे डिवाइड नहीं किया जा सकता। उस समय की थ्योरी के हिसाब से काफ़ी एडवांस बातें थी ये। फिर उन्होंने बताया था कि एक ही तत्व के सभी परमाणु समान होंगे, यानी उनका भार, आकार और रासायनिक गुणधर्म समान होते हैं। एक पदार्थ के परमाणु समान होंगे। अब इसकी हम बात करें तो थोड़ा सा आपको लिखने का एक तरीका होता है परीक्षा में, मैक्सिमम मार्क हम कैसे ला सकते हैं, तो उनको पॉइंट बना करके छोटे-छोटे पॉइंट या सब पॉइंट में डिवाइड करके लिखिए, आपकी मार्किंग बहुत अच्छी होगी। क्योंकि ये मेरा खुद का पर्सनल अनुभव है कि जब हम पॉइंट टू पॉइंट लिखते हैं तो एग्जामिनर को डिसाइड करने में बहुत ही कम समय लगता है, तुरंत ही काफ़ी अच्छा लिखा है, एक तरह से व्यवस्थित लिखा है, तो अच्छी मार्किंग भी होती है। फिर हम देखते हैं इसमें कि जैसे भिन्न भिन्न तत्वों के जो परमाणु भार हैं वो अलग अलग होंगे। परमाणु भार, द्रव्यमान, यानी कुछ उनके आकार वगैरह सब अलग अलग होंगे। फिर आगे हम बात करते हैं, अब डाल्टन ने काफ़ी व्यवस्थित करने का प्रयास किया था। अगला बिंदु उन्होंने बताया था कि तत्वों के परमाणु सदैव छोटी छोटी पूर्ण संख्याओं के सरल अनुपात में संयोग कर यौगिक बनाते हैं, यानी कि इनके निश्चित अनुपात वाली जो बात थी हमारे, ये यहाँ पर आती है।
एक तरह से इन्होंने ये बिल्कुल हम कह सकते हैं कि फैक्ट बात कही थी कि छोटी-छोटी पूर्ण संख्या में मिलकर नया यौगिक बनाते हैं, क्योंकि आधा परमाणु कहीं कभी नहीं मिलता है, वो पूरा ही मिलेगा। आधे परमाणु की बात करें तो फिर नाभिकीय संलयन और विखंडन पढ़ना होगा, और चलो आएगा कोर्स में तो उसे भी आपको बताएंगे, और कोर्स में नहीं आया तो भी आपके लिए हम उसका भी वीडियो भी लेकर आएंगे। फिर उन्होंने एक इसमें बिंदु दिया था कि रासायनिक अभिक्रियाओं में जो परमाणु होता है केवल पुनर्व्यवस्थित होते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा बिंदु था इनका। शॉर्ट में ही लिखते चलते हैं, रासायनिक अभिक्रिया में जो परमाणु होते हैं वो अपना केवल स्थान बदलते हैं या पुनर्व्यवस्थित होते हैं। इससे पहले के हम वीडियो में इस चीज़ को काफ़ी अच्छी तरह से समझ चुके हैं कि जो हमने अभिक्रियाओं के प्रकार पढ़े थे और उसमें हमने इनके विस्थापन, द्विविस्थापन, इसके बारे में हमने पढ़ा था, तो उसमें हमने ये सारी चीज़ें देखी थी और ये सब एक दूसरे से आपस में लिंक हैं। इनको हम कह सकते हैं कि इन सारी चीज़ों को हम विज्ञान में हम देखते हैं कि किसी बात का आधार हमें इस अध्याय में मिला तो किसी बात का आधार दूसरे अध्याय में मिल जाता है। तो इसी तरह से जो डाल्टन थे उन्होंने परमाणु सिद्धांत दिया और सारे तथ्यों की व्याख्या तो नहीं कर पाए, लेकिन उन्होंने जो वैज्ञानिक और प्रायोगिक आधार दिए थे परमाणु के, उसके बारे में हम कह सकते हैं कि जो उनके अन्वेषण के आधार थे उन्हीं से एक दिशा मिली एटम्स के बारे में जानकारी करने की। और 19वीं शताब्दी के लास्ट में जाकर के अंत में हमें परमाणु में कुछ और छोटे-छोटे कण भी विद्यमान होते हैं इसकी जानकारी मिल पाई। और इन कणों या अपरमाणविक जो कण थे, पार्टिकल थे इसके परमाणु के, और भी उनकी उपस्थिति के कारण ही परमाणु संरचना में और संशोधन हो पाए। अगले वीडियो में दोस्तों हम पढ़ेंगे थॉमसन का परमाणु मॉडल। थॉमसन का जो प्लम पुडिंग मॉडल था काफ़ी रोचक है वो बिंदु भी, तो उसके बारे में हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तो आप इस जानकारी के लिए प्लीज़ वीडियो सब्सक्राइब करें चैनल को, साथ ही प्लेलिस्ट में आपको ये सारे वीडियो क्रम से मिलते चले जाएंगे। तो thanks for watching और सब्सक्राइब ज़रूर करें।